नमस्कार दोस्तों, आप सबका Girish Billore official podcast channel पर हार्दिक अभिनंदन है। इस चैनल पर आपको महत्वपूर्ण विषयों पर Solo टॉक के माध्यम से जानकारियां प्रदान की जाती है। मित्रों, यह चैनल रेड क्रॉस सोसाइटी का समर्थन करता है, साथ ही आपको भी इस बात के लिए प्रेरित करता है कि आप भी यथासंभव अपने क्षेत्र की रेड क्रॉस सोसाइटी को सहयोग प्रदान कीजिए। मित्रों, आज का पॉडकास्ट स्वयं की आवाज़ के क्लोन से तैयार किया गया है। यूट्यूब द्वारा स्वयं की क्लोन वॉइस के प्रयोग करने अनुमति प्रदान की गई है। तो आइए अब हम अपने मूल विषय पर आते हैं और आपको सतर्क एवं सचेत कर देना चाहते हैं कि आप अपने चैनल के प्रति गंभीर हो जाएं, किसी के भी बहकावे में ना आएं। आज हम खुलासा करने जा रहे हैं यूट्यूब मोनेटाइजेशन स्कैम का। यूट्यूब प्लेटफॉर्म अब हमारे लिए एक महत्वपूर्ण कमाई का स्रोत बन चुका है, लेकिन यह भी समझ लेना आवश्यक है कि इसके साथ कुछ शोषण करने वाले तत्व भी सक्रिय हो चुके हैं। नए क्रिएटर्स जो एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम प्राप्त करना चाहते हैं, इस दौड़ में ठगे जा रहे हैं। ठगी के इस धंधे में कई लोग सक्रिय हैं जो वादा करते हैं कि वे चौबीस घंटे के अंदर आपके चैनल को मोनेटाइज करवा देंगे तथा क्रिएटर यह सोचता है कि वह जल्द ही लाखों रुपए कमा सकता है। उसे भी स्थापित क्रिएटर्स की तरह लाखों रुपए यूट्यूब के माध्यम से मिल जाएंगे। फेसबुक पर ऐसे स्पॉन्सर विज्ञापनों की भरमार है जो क्रिएटर्स को इस तरह के प्रलोभनों में फंसा लेते हैं। इस काम के लिए एक हज़ार से दो हज़ार रुपये देने के लिए कहा जाता है। अधिकांश लोग इस लालच में आकर पैसे भेज देते हैं, ये सोचकर कि उनका चैनल जल्द ही मोनेटाइज हो जाएगा। हालांकि यह समझना बेहद ज़रूरी है कि यूट्यूब का एल्गोरिदम स्पष्टता से कहता है कि पैसे देकर वॉच टाइम और व्यूज़ बढ़वाने से आप कभी भी न तो अपने चैनल को मोनेटाइज कर सकते हैं और न ही पैसे ही कमा सकते। यदि कोई क्रिएटर पैसे देकर ऐसे लाभ की सोचता है तो वह केवल अपनी मासूमियत का शोषण करवा रहा है। यूट्यूब ने स्पष्ट रूप से कहा है कि उनका सिस्टम किसी भी प्रकार के बनावटी तौर पर मैट्रिक्स बढ़ाने की अनुमति नहीं देता है। यदि कि पैसे खर्च करने के बाद भी क्रिएटर के रूप में आपको कोई लाभ नहीं मिल सकेगा, क्योंकि यूट्यूब का यह पता लगाने में सक्षम है कि आप किस स्थान से वॉच टाइम, सब्सक्राइबर, कमेंट्स जैसे मैट्रिक्स प्राप्त कर रहे हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप मुंबई या सूरत के किसी व्यक्ति से मैट्रिक्स बढ़वाते हैं तो यूट्यूब का मशीनी सर्विलेंस सिस्टम यानी एल्गोरिदम की नज़र में आ जाते हैं, जिसका प्रभाव सीधे आपके चैनल की प्रगति पर पड़ सकता है।
इसलिए सलाह यही है कि आपको हमेशा समुचित और स्वाभाविक तरीके से अपने कंटेंट पर ध्यान केंद्रित कर क्वालिटी कंटेंट प्रस्तुत करें। यूट्यूब प्रबंधन की दिशा निर्देशों को ज़रूर पढ़ें और अपने चैनल को नैतिक तरीके से बढ़ाएं। ध्यान रखें कि सच्ची सफलता कभी भी शॉर्टकट के जरिए नहीं आती। यूट्यूब का एल्गोरिदम निरपेक्ष भाव से आपके नैतिकतापूर्ण कंटेंट प्रस्तुतिकरण का हिमायती है। यूट्यूब अथवा ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर जो पैसा देता है वह अपने यूज़र को मशीनी तौर पर तथा मानवीय तौर पर परख भी लेता है। यदि आपके चैनल पर बल्क में कंटेंट्स के पूर्व में बताए गए मैट्रिक्स अचानक बढ़ते हैं तो एल्गोरिथम ये समझने में देर नहीं करता है कि आपके चैनल पर बनावटी अर्थात कृत्रिम तरीके से मैट्रिक्स बढ़ाए जा रहे हैं। आपको सलाह दी जाती है कि आप ऐसे किसी झांसे में ना आएं जिससे आपकी मेहनत बेकार हो जाए। इंटरनेट की आभासी दुनिया में आप किसके शिकंजे में आ गए हैं आपको पता भी नहीं चलेगा और आप या तो अपनी मेहनत को बेकार कर लेंगे अथवा अपना चैनल ब्लॉक करवा लेंगे। चैनल तथा एक क्रिएटर की सफलता केवल बेहतरीन कंटेंट, कंटेंट का थंबनेल एवं कंटेंट को आकर्षक तरीके से पेश करने पर निर्भर है। कंटेंट की मौलिकता उसे लोकप्रिय बनती है। किसी कंटेंट को लोकप्रियता तभी मिलती है जब क्रिएटर यूट्यूब के एल्गोरिदम का सही तरीके से पालन करें। क्रिएटर्स अपने दर्शकों की संख्या बढ़ाने के लिए वल्गर कंटेंट के साथ पूरी रात यूट्यूब पर लाइव रहने की आदत भी छोड़ दें। इससे आपका वॉच टाइम तो बढ़ जाएगा, परंतु कभी न कभी यौन उत्तेजना के माध्यम से दर्शक जुटाना आपको मुश्किल में डाल सकता है। महिलाएं इस संबंध में विशेष रूप से ध्यान रखें। कोई दुर्घटना होने पर आपके वल्गर लाइव कंटेंट कानून की जद में आ सकते हैं। आपने इस Solo Podcast को ध्यान से सुना, कि आप समझ गए हैं तो कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि दूसरा कोई इन जालसाजों के शिकंजे में न फंसे।